Hello everyone, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में आप सभी के जेआरएफ से रिलेटेड डाउट्स दूर करने वाली हूँ। तो बेसिकली बहुत सारे लर्नर्स को ये डाउट रहता है कि जेआरएफ फेलोशिप अमाउंट मिलता कितना है, दूसरा क्या हम ये फेलोशिप अमाउंट पीएचडी ना अगर करें, हमारा जेआरएफ क्लियर हो जाए तो क्या फिर हमको मिलता है। तीसरा डाउट ये रहता है कि अगर हम पार्ट टाइम पीएचडी कर रहे हैं, पीएचडी के साथ कोई जॉब कर रहे हैं तो फिर क्या हमको जेआरएफ मिलता है। और चौथा डाउट एक और बच्चों के मन में रहता है, वो ये कि क्या जो हमको ये jrf amount मिलता है इसको हम सिर्फ पीएचडी के लिए खर्च सकते हैं या और कुछ चीजों के लिए भी खर्च सकते हैं। तो आज की वीडियो में सारे डाउट्स आपके क्लियर करने वाले हैं। मैं मैं बता दूं, मेरा नाम है सिमरनजीत कौर और पिछले पांच सालों से मैं Ugc Net Economics की तैयारी करवा रही हूं और मेरे पढ़ाए हुए बहुत सारे बच्चे इंडिया के कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में असिस्टेंट प्रोफेसर लगे हुए हैं या फिर पीएचडी कर रहे हैं। तो MS Study Guru application का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जहां पे हमारे Ugc NET assistant professor, PGT, SET exams या इकोनॉमिक्स से रिलेटेड तमाम कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram का लिंक एंड मेरी बुक्स का लिंक, Best Selling Books का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो पहले हम इस चीज पर बात करते हैं कि आखिर ये jrf amount मिलता कितना है। बता दूं कि ये jrf amount time to time बढ़ता रहता है और 1 जनवरी 2023 से नया जो जेआरएफ का अमाउंट एप्लीकेबल हुआ है उसके अनुसार अगर आपका Ugc Net का एग्जाम देने से जेआरएफ क्लियर होता है और उसके बाद आप पीएचडी में एडमिशन ले लेते हैं तो पीएचडी में एडमिशन लेने के बाद आपको जेआरएफ मिलना शुरू होता है। बता दूं, और ये अमाउंट कितना है, इसमें दो साल तक आपको जूनियर रिसर्च फेलोशिप मिलती है और अगले तीन सालों तक आपको सीनियर रिसर्च फेलोशिप मिलती है, यानी कि इसका टेन्योर पांच सालों का रहता है। तो पहले दो सालों का जो jrf amount आपको मिलता है वो सैंतीस हजार हो चुका है। पहले ये इकतीस हजार था, अब ये सैंतीस हजार है, थर्टी सेवन थाउजेंड पर मंथ का। सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा इसमें आपको एचआरए यानी कि हाउस रेंट अलाउंस भी मिलता है। इस हाउस रेंट अलाउंस की तीन स्लैब्स होती हैं जो कि area to area vary vary करती रहती है। जैसे दिल्ली वाली साइड से पीएचडी करोगे तो हाईएस्ट स्लैब रहती है, ठीक है। जिस एरिया में थोड़ी महंगाई कम है या थोड़ा इतना ज्यादा डेवलप्ड इलाका नहीं है, वहां पे उसका लोएस्ट स्लैब एचआरए का चलेगा, ठीक है। तो स्लैब्स होती हैं नौ परसेंट, अठारह परसेंट, सताईस परसेंट, मतलब सैंतीस हजार पर, ठीक है। और अगर हाईएस्ट स्लैब में सताईस परसेंट की बात करूं तो सैंतीस हजार का सताईस परसेंट अगर हम करें तो ये आपका महीने का एचआरए बनता है, एक महीने का नौ हजार नौ सौ नब्बे एग्जैक्टली, मतलब दस हजार के अबाउट इसमें आप सैंतीस हजार में अपना एचआरए ऐड कर लीजिए, अबाउट अमाउंट होगी आपकी सैंतालीस हजार। इसके अलावा आपको एक साल की कंटिजेंसी अमाउंट मिलती है दस हजार रुपए, पूरे साल में कंटिजेंसी अमाउंट दस हजार रुपए मिलती है। तो अबाउट अगर हम कहें तो पैंतालीस से पचास हजार के बीच बीच में आपका जो जेआरएफ का अमाउंट महीने का रहता है। ये था आपका जेआरएफ का अमाउंट। जो एसआरएफ का अमाउंट है, दो साल बाद आप जेआरएफ को एसआरएफ में अपग्रेडेशन कराते हैं। इसका अपग्रेडेशन का पूरा एक प्रोसेस होता है, उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं।
जब आपका एसआरएफ अपग्रेडेशन होता है तो ये सैंतीस हजार वाला अमाउंट आपका बयालीस हजार का हो जाता है, इनके फोर्टी टू थाउजेंड का हो जाता है। और इस पर फिर एचआरए के वही तीन स्लैब्स रहेंगे, नौ परसेंट, अठारह परसेंट, सताइस परसेंट। तो बयालीस हजार पर अगर मैं हाईएस्ट स्लैब यानी कि सताइस परसेंट लगा के चलूं तो ये आपका बनता है अबाउट ग्यारह हजार तीन सौ चालीस रुपए, यानी कि बयालीस हजार में वही आप अगर ग्यारह हजार प्लस कर लेते हैं तो फिफ्टी थ्री थाउजेंड बन जाता है। और एसआरएफ में जो आपको कंटिजेंसी मिलती है वो साल की बीस हजार के अबाउट मिलती है, बीस हजार के अबाउट, यानी कि वही आप लगा लीजिए कि आपका फिफ्टी फाइव थाउजेंड के नियर बाय हम देखें तो एसआरएफ का अमाउंट बनता है पर मंथ का। और बहुत सारी जॉब्स से अच्छा अमाउंट है ये। बहुत सारे कॉलेजेस में मैंने देखा है असिस्टेंट प्रोफेसर की स्टार्टिंग सैलरी पंद्रह हजार होती है, बट ये जेआरएफ एसआरएफ का अमाउंट उससे कई गुना अच्छा है। और इसमें खास बात ये है कि आपको ये अमाउंट भी मिल रहा है और साथ साथ में आपकी डिग्री भी हो रही है, आप अकेडमिशियन बन रहे हो, आप रिसर्चर बन रहे हो, साथ साथ में साइमल्टेनियसली डिग्री के साथ साथ ही आपको इतना हैंडसम अमाउंट गवर्नमेंट की तरफ से मिल रहा है। और ये जेआरएफ का अमाउंट मुझे लगता है सभी फेलोशिप से ज्यादा है, जितनी भी और गवर्नमेंट की फेलोशिप है सबसे ज्यादा ये जेआरएफ की फेलोशिप का अमाउंट रहता है आपका। ठीक है, अब दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं कि अगर हमारा जेआरएफ क्लियर हो जाता है नेट के थ्रू, Ugc Net के एग्जाम के थ्रू, हम पीएचडी में एडमिशन नहीं लेते तो क्या ये हमको मिलता है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। सरकार ये पैसा आपको पीएचडी करने के लिए देती है ताकि आप एक अच्छा रिसर्च कर सके। तो इसीलिए अगर आप पीएचडी में एडमिशन लेंगे उसके बाद उस यूनिवर्सिटी के नोडल ऑफिसर पर को जाके अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह, ज्वाइनिंग रिपोर्ट, रजिस्ट्रेशन सब दिखाएंगे, तभी आपका ये jrf amount जो है, बेनिफिशियरी कोड उसमें आपका जनरेट होता है, तभी आपका ये jrf amount शुरू होता है। ठीक है, दूसरी चीज, अगला जो सवाल जिसके बारे में हमने आज बात करनी थी कि अगर आप पीएचडी के साथ साथ जॉब कर रहे हो तो फिर क्या आपको ये मिलता है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अगर आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो, यानी कि आप पीएचडी के साथ जॉब कर रहे हो, कहीं और से भी पैसा कमा रहे हो, तो आप गवर्नमेंट के यूजीसी के रूल्स के अकॉर्डिंग इस फेलोशिप के लिए एलिजिबल बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, तो अगली चीज लर्नर्स के दिमाग में ये रहती है क्या ये सारा पैसा हमारा रिसर्च पे खर्च खर्च होता है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है तो ये एक मिसकंसेप्शन है आपकी, ये मिथ है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको बता दूं, जो इसमें आपको सैंतीस हजार का मैंने अमाउंट बताया था और साथ में आपको एचआरए बताया था दस हजार के अबाउट, वो है ना, वो अमाउंट आप जहां पे मर्जी खर्चिए, अपनी बेसिक नीड्स के लिए, अपने लाइवलीहुड के लिए, अपने रहने सहने, खाने पीने, कपड़े, लग्जरीज, मतलब जहां पे भी आपको खर्चना है खर्चिए, आपकी मर्जी है। वो आपके रहने सहने के लिए, आपके लाइवलीहुड के लिए ही सरकार पैसा दे रही है कि आपको किसी पे डिपेंड ना रहना पड़े, आप अपना और हो सके तो अपने फैमिली का भी खर्चा जो है वो इससे चला सके, है ना। आपके दिमाग पे वो ना हो एक बोझ कि मुझे अपने खर्चे भी तो करने हैं, मुझे अपने घर पर भी पैसे कंट्रीब्यूट करना होता है, कुछ ऐसा बोझ ना रहे। तो ये खर्चे आप जहां मर्जी कर सकते हैं। इसमें जो आपका कंटिजेंसी अमाउंट होता है, जो मैंने आपको साल का दस हजार बताया, उसके लिए जरूरी होता है आपको क्लेम करना, यानी कि उसके लिए आपको बिल्स दिखाने पड़ते हैं। वो बिल्स सिर्फ आपको कंटिजेंसी अमाउंट के लिए दिखाने पड़ते हैं। उस बिल्स में जैसे आपने मान लो कोई सेमिनार वगैरह कॉन्फ्रेंस अटेंड करनी है, कोई ट्रैवल एक्सपेंसेस आपके लगे, आपने कोई स्टेशनरी वगैरह लेनी है उस पर आपका खर्चा, कोई बुक्स वगैरह है ना उस पर खर्चा आया, इस तरह की चीजें जो है उसका जो बिल होता है ऑफिशियल बिल, वो आप सबमिट करवाते हैं। तीन महीने में एक बार आपकी कंटिजेंसी आती है, तो वो तीन महीने के वो बिल्स जो होते हैं वो आप अपने कॉन्टिन्यूशन सर्टिफिकेट के साथ अटैच करके अपने नोडल यूनिवर्सिटी के नोडल ऑफिसर को भेजते हैं, तो आपकी कंटिजेंसी अमाउंट तभी आती है अगर आपने वो बिल्स दिखाए हुए हैं। तो वो बिल्स आपको सिर्फ कंटिजेंसी अमाउंट के लिए दिखाने पड़ते हैं। बाकी का जो आपका एच आर ए था, जो दूसरा सैंतीस हजार वाला था है ना, या एस आर एफ में जो बतालीस हजार वाला था, इसके लिए आपको कोई भी बिल नहीं दिखाना पड़ता, ठीक है। सिर्फ आपका एक कॉन्टिन्यूशन का सर्टिफिकेट जाता है कि आप पीएचडी कर रहे हो इस डिपार्टमेंट में, कॉन्टिन्यू कर रहे हो, ठीक है। उसके लिए कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है कि आपको यहीं पर वो पैसा लगाना है, सिर्फ जो कंटिजेंसी होती है वो आपको पीएचडी पर ही आपने लगानी है, ठीक है। तो बाकी अब आप ये देखिए ना कि अगर आपको सैंतीस हजार आ रहा है, उसमें आपकी यूनिवर्सिटी का फीस वगैरह तो थोड़ा बहुत जाएगा ही, वो आप डिडक्ट कर लीजिए, क्योंकि कंटिजेंसी में आप फीस का नहीं भर सकते, ठीक है। उसमें फीस का खर्चा कंटिजेंसी में नहीं आपका काउंट होता, कंटिजेंसी में सिर्फ आपका स्टेशनरी, ट्रैवल एक्सपेंसेस हो गए, है ना, इस तरह के खर्चे ही उसमें आते हैं, या कोई भी ऐसे रिसर्च रिलेटेड वर्क हो गए उसके खर्चे ही उसमें आते हैं, मतलब उसमें आपका यूनिवर्सिटी का फीस वगैरह नहीं आएगा, वो आपका उसमें से ही जाएगा दूसरा सैंतीस हजार वाले अमाउंट में से, ठीक है। तो ये सारा था जो आपको इन चीजों के बारे में बताना था। अगर आपको फिर भी कोई और डाउट है इससे लेकर तो आप मुझे कमेंट में बता दीजिएगा। I will definitely clear your doubt. Thank you so much.